हो गया। हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सभी का रोजगार विद Ankit चैनल पर। तो क्या हाल है सभी के, एक बार जुड़ेंगे। और बच्चे दो तीन दिन की छुट्टी के बाद आज हम लोग मिले हैं। जब से हम लोग हम लोगों ने बैच शुरू किया था परमवीर बैच, छुट्टी हुई नहीं थी बीच में, तो सोचा दो तीन दिन का आप लोगों को गैप दे देते हैं। ऑलमोस्ट सिलेबस आपका कंप्लीट होने वाला है, सेवेंटी परसेंट सिलेबस हो चुका है आपका, अब थर्टी परसेंट तीस परसेंट बचा हुआ है, तो थोड़ी सी एक आध दिन की छुट्टी, आप लोग भी फ्रेश हो जाओ। तो ऐसा नहीं है, वो मैराथन्स थी दो यूपी ट्रिपल एस सी पैट में, जिसकी वजह से मैं थोड़ा सा वहाँ बिजी था, इस वजह से आपकी क्लास थोड़ी सी डिस्टर्ब हुई है। नहीं ऐसे नॉर्मली आप जानते हो छुट्टी मैं करता हूँ नहीं क्लास की। तो आज का जो चैप्टर है हमारा discount, बच्चे प्रॉफिट लॉस कंप्लीट हमारा हो चुका था, discount चैप्टर बचा है, हालांकि ये भी प्रॉफिट लॉस का ही पार्ट है। और आप लोगों ने अच्छे से रिवीजन किया होगा इन दो तीन दिन में, ऐसा नहीं कि क्लास अगर ना हुई हो तो गोल कर दिया हो आपने भी, अगर रिवीजन अच्छे से किया है तो discount चैप्टर क्लियर होगा, नहीं तो आज सवाल कान के साइड में से निकलेंगे। तो क्या हाल है सभी, एक बार बताएंगे भाई। अच्छा अच्छा, रिवीजन नहीं किया, नहीं किया तो नहीं करने वालों के लिए डंडा रखा हुआ है मैंने, एक डंडा रखा हुआ है एक, मैंने मुर्गा बना के अभी सूतूंगा सबको, जैसे मास्टर बोलते थे हमारे, गुरुजी कहाँ थे इतने दिन। अबे कैसे करोगे भाई, इतना प्यार काहे मान रहे हो। चलो ठीक है, करते हैं discount की शुरुआत। चैप्टर है discount. क्या है चैप्टर? Discount. Discount जिसको हिंदी में क्या बोला जाता है? बट्टा, छूट भी बोला जाता है, है ना। तो दो कई बहुत सारे नाम है इसके, बहुत सारे नाम है। आपका भी घर का नाम कुछ और होगा, आप बताओगे नहीं। आपका नाम मान लो किसी का नाम अगर रियल में कालू है ना, तो इंस्टाग्राम पे उसकी आईडी बनी होगी रॉकी हैंडसम के नाम से। <laughs> ये सच है, जिनके जैसे नाम होते हैं ना, अपोजिट नाम की आईडी बनती है उनकी। Cool boy, dashing, dashing boy, dashing Rocky, नाम नाम उनके घर में ऐसे ही हैं, भूरू, कालू और सोनू, है ना, ऐसे ऐसे नाम है, लेकिन आईडी उनकी गजब की बनी होती है। और फोटो माशाअल्लाह माशाअल्लाह। फिल्टर, पहले एक फोटो को फिल्टर करेंगे, उसको सेव करेंगे, फिर उस सेव्ड फोटो को जो फिल्टर्ड है ना, उसको फिर से फिल्टर वाले में ले जाएंगे एडिट करने के लिए, फिर से उसको डबल फिल्टर मारेंगे और तब जाकर वो अपलोड होगा फोटो।
क्या करें? तो ऐसे ही discount है, बट discount के बहुत सारे नाम है, रिबेट हो गया, बट्टा हो गया, छूट हो गया, है ना। तो ऐसे ही इसके नाम है, जैसे आपके हैं तो इसके भी ऐसे ही हैं। अब discount होता क्या है बच्चे, आप सपोज मार्केट गए, तो मार्केट जाने पर आप गए दुकान पे, दुकान पे जाने के बाद आपने कोई वस्तु देखी, कोई चीज देखी, कोई कमीज देखी, कमीज का दुकानदार ने कहा भाई आठ सौ रुपया है, तो आप उससे क्या कहोगे, भाई इस पे discount दे? नहीं। discount का एक और नाम होता है discount बट्टा छूट, एक और नाम है इसका, कोई बताएगा discount को और क्या बोलते हैं? कोई भी मुझे बता दे discount का एक और नाम क्या है, बताएगा कोई? discount का एक नाम और है, वो क्या है? अबे कर लिया भाई, बस माइक ऊपर कर लिया, आ जाएगी अब ठीक आवाज। लेस वेस नहीं है, मतलब एक टेक्निकल नाम नहीं। discount का जो नाम है ना, discount का नाम है ठीक ठीक लगा ले। क्या नाम है discount का एक? ठीक ठीक लगा ले। ठीक ठीक लगा ले का मतलब है कि भाई अगर दुकान पे आप गए <laughs> दुकान पे आप गए, कोई आठ सौ रुपए कमीज देखी और आपने उससे कहा भाई ठीक ठीक लगा ले, तो वो ठीक ठीक लगा ले का क्या मतलब है? वो ठीक ठीक लगा ले का मतलब है कि आप उस पर discount चाहते हो कि आठ सौ रुपए की कोई वस्तु है, आप उस पर सौ, दो सौ, तीन सौ का ना, सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये आप उस पर चाहते हो कि कम हो जाए। तो discount का एक और नाम क्या है? ठीक ठीक लगा ले, आज हमारा चैप्टर का नाम है। तो चलिए थोड़ा सा आगे चलते हैं। तो वो जो आप discount आपने देखा आठ सौ रुपए कमीज, बच्चे हमेशा discount किस पर मिलता है? discount हमेशा अंकित मूल्य पर मिलता है। जिस प्रकार हमें लाभ या हानि किस पर मिलते थे? क्रय मूल्य पर। उसी प्रकार अगर अगर मैं बात करूंगा discount की, बट्टे की, तो किस पर मिलेगा बच्चे? discount हमेशा किस पर मिलता है? हमेशा अंकित मूल्य पर मिलता है। किस पर? अंकित मूल्य पर मिलता है, या अंकित मूल्य पर हम इसे कैलकुलेट करते हैं। अब आजकल दुकानदार भी तेज हो गए हैं। अब दुकानदार discount से बचने के लिए भाई एक चीज पहले ही एक पर्चा सा टांग देते हैं कि एक दाम, बड़े बड़े वर्ड में लिख देंगे एक दाम, कृपया उधार मांगकर शर्मिंदा ना करें। और सबसे बड़ा जो उनका आजकल लोगो है दुकानदार का, वो है आज नगद कल उधार। आज नगद कल उधार, यानी कि आज नगद दो कल उधार, कल आप पहुंचोगे वो कल आज बन जाएगा, यानी कि भैया आज नगद कल उधार, तो कल कभी आएगा ही नहीं। और एक आजकल जो सबसे बढ़िया लॉजिक चल रहा है वो चल रहा है, मैंने एक दो दुकानों पे देखा, वहां पर लिखा रहता है उधार एक जादू है, आप मांगोगे हम देंगे और आप गायब हो जाओगे। तो दुकानदारों के भी अलग अलग नियम स्टार्ट हो गए हैं। तो जो एमआरपी होता है, टैग लगा होता है ना, जो टैग लगा होता है वो टैग पर ही हमेशा discount मिलता है। आप कभी सुपरमार्केट जाओ, कहीं पर जाओ, उस पर हमेशा लिखा होता है flat twenty percent off, flat thirty percent off, वो हमेशा एमआरपी पर होता है, क्रय मूल्य पर नहीं, हमेशा किस पर? एमआरपी पर।
तो एक बात तो आपको समझ में आएगी, अगर मैं discount की बात करूंगा हमेशा किस पर कैलकुलेट होगा, एमआरपी पर, यानी कि अंकित मूल्य पर। एमआरपी, इसको इंग्लिश में बोलते हैं एमआरपी, मार्केट रिटेल प्राइस, है ना, मार्केट रिटेल प्राइस एमआरपी आप इसको बोल सकते हो, मार्केट प्राइस भी आप इसको बोलते हैं इंग्लिश में, हम इसको एमपी बोलेंगे, मार्केट प्राइस। Discount को डी बोलेंगे। ये चीज आपको क्लियर है। अगर मुझे discount परसेंट चाहिए, discount परसेंट चाहिए तो भाई मैं क्या करूंगा, discount कितने रुपए का discount मिला है और हमेशा किस पर मिलता है, अंकित मूल्य पर। हमेशा किस पर मिलता है, अंकित मूल्य पर, तो बटे एमआरपी और गुणा सौ, यानी कि जब भी हमें discount परसेंट निकालना होगा तो discount अपॉन एमआरपी और इंटू हंड्रेड आप करेंगे। दूसरी बात, ओके, आप छोटा सा क्वेश्चन आप मुझे बताएंगे, छोटा सा क्वेश्चन है कि किसी वस्तु का जो अंकित मूल्य है, किसी वस्तु का जो अंकित मूल्य है बच्चा वो कितना है, मान लो एक हजार रुपया है, और उस वस्तु को बेचा गया, विक्रय मूल्य कितना किया गया, कितने में बेचा गया, उसे बेचा गया आठ सौ रुपए में बेचा गया है। तो आप क्या मुझे discount परसेंट बता सकते हो, कितना उसका discount परसेंट होगा? आप कहेंगे सर एक हजार रुपए अंकित मूल्य है, अगर उसका विक्रय मूल्य आठ सौ रुपए है तो सर यहां उसे बेचा गया है दो सौ रुपए के discount पर, और discount तो हमेशा क्रय मूल्य पर नहीं, विक्रय मूल्य पर नहीं, हमेशा अंकित मूल्य पर मिलेगा। तो नीचे हम अंकित मूल्य यानी के एक हजार रखेंगे और इंटू हंड्रेड। आप कहेंगे सर बीस परसेंट का discount है, कितने का, बीस परसेंट का discount इस पे होगा। यह बात आपको क्लियर हुई, चलो बहुत बढ़िया। अब एक चीज और आई, जैसे मैं आपसे कहूं कि किसी वस्तु पर एक discount दिया गया है दस परसेंट का, दूसरा discount भी दस परसेंट का, दो discount है दस परसेंट और दस परसेंट के, तो बच्चे आप मुझे बताइए उस वस्तु के एमआरपी और एसपी विक्रय मूल्य का क्या रेशियो होगा। दो discount है, पहला भी दस परसेंट का, दूसरा भी दस परसेंट का, तो यहां पर आप मुझे बताएंगे कि उस वस्तु के अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा। तो आप कहेंगे कि सर अगर discount दस परसेंट का है तो दस परसेंट का जो फ्रैक्शन होता है सर एक बटे दस होता है। बच्चा कितना होता है, एक बटे दस, दस परसेंट का जो फ्रैक्शन है वो एक बटे दस होता है। यानी कि अगर उस वस्तु का एमआरपी दस था तो पहला discount एक का देने के बाद वो कितने में बेचा गया होगा, नौ में। ऐसे ही दूसरा भी दस परसेंट का, यानी कि अगर उसका अंकित मूल्य दस था तो दोबारा भी एक का discount देने के बाद नौ में बेचा गया है। तो दस गुणा दस सौ और नौ गुणा नौ इक्यासी, यानी कि अगर उस वस्तु का एमआरपी सौ है, तो भाई बेचा कितने में गया है, विक्रय मूल्य कितना है, इक्यासी। अगर सौ उसका अंकित मूल्य है तो दो, दो discount देने के बाद उसे इक्यासी में बेचा गया है, तो भाई अनुपात कितना आ गया, अनुपात आ गया सौ इक्यासी का, सौ इक्यासी का। बच्चे चलो ये तो अनुपात आ गया। अगर इसी में ही मैं आपको एक बात समझाऊं कि किसी वस्तु पर दस परसेंट और दस परसेंट के दो discount है, क्या कहा मैंने, दस परसेंट और दस परसेंट के दो discount है, तो इक्विवेलेंट discount, इक्विवेलेंट discount क्या होगा? इक्विवेलेंट discount को बोला जाता है समतुल्य बट्टा। क्या बोला जाता है? समतुल्य बट्टा क्या होगा? इक्विवेलेंट discount क्या होगा? दस परसेंट और दस परसेंट के दो discount अगर आपको दिए गए तो इक्विवेलेंट discount यानी कि समतुल्य बट्टा क्या होगा? बच्चे इसके लिए एक फॉर्मूला भी होता है और आप इसे रेशियो मेथड से भी कर सकते हो, रेशियो मेथड से भी कर सकते हो। तो आप कहेंगे सर दस परसेंट का जो फ्रैक्शन है वो एक बटे दस, यानी कि पहली बार दस से नौ, फिर दूसरा भी दस परसेंट का तो दस से नौ, गुणा करेंगे सौ और गुणा करेंगे इक्यासी, यानी कि किसी वस्तु का जो एमआरपी था, जो अंकित मूल्य था, अगर वो हंड्रेड था तो वो दो discount के बाद कितने में बेचा गया, इक्यासी में। तो भाई कितने का discount दिया सर, उन्नीस रुपए का discount दिया है। और discount हमेशा किस पर दिया जाता है, अंकित मूल्य पर, और गुणा सौ, सौ से सौ गया सर, आ गया नाइनटीन परसेंट का discount. सर इसका तो फॉर्मूले से भी कर सकते हो। ये बच्चा क्या कह रहा है सर आप डाउनलोड नहीं हो रहा है सर जी, आप मुझे क्यों डाउनलोड करना चाहते हो तुम, क्या कह रहा है? अच्छा ऐप डाउन, ऐप बोलो ना, बहुत देर से आप कह रहे हो आप डाउनलोड, पता नहीं मुझे क्यों, मैं डाउनलोड क्यों हूं भाई, मैं तो नहीं होता डाउनलोड। ऐप बोलो, ए डबल पी, कितनी बार तुम्हें समझाया मैंने, आप, आप मत बोला करो, ऐप बोला करो। मुझे डाउनलोड कर रहे हो इतनी देर से, तो टेक्निकल इशू होगा, हमारी टीम से बात करो, हो जाएगा सॉल्यूशन। ऐप के लिए बोल रहे हैं ना वो, मुझे तो नहीं कहना ना, फिर ठीक है। तो यानी कि यहां पर उन्नीस परसेंट का उसे discount मिलेगा, उन्नीस परसेंट का। आप कहोगे सर जी ये तो फॉर्मूले से भी हो जाता है, हाँ हो जाता है, अभी बताऊंगा कैसे होगा। यहां पर ये बात आपने कर दी, रेशियो मेथड से नाइनटीन परसेंट आ गया। बच्चे इसमें एक यहां पर आपका फॉर्मूला भी होता है कि जब दो discount दिए हों, क्या जब दो बट्टे दिए हों तो दो बट्टों के लिए हमेशा इक्विवेलेंट समतुल्य बट्टे का फॉर्मूला होता है। कौन कौन से discount, कोई ए परसेंट का और कोई बी परसेंट का discount. हमेशा इक्विवेलेंट discount होता है A plus B minus A गुणा बी बटे सौ। ये इक्विवेलेंट discount आप निकाल सकते हो दो discount का। दो discount आपके पास अगर हो तो इक्विवेलेंट discount, इक्विवेलेंट discount के लिए आपका फॉर्मूला होगा A plus B minus A गुणा बी बटे सौ। जैसे ये दस और दस था तो आप कह सकते हो सर इक्विवेलेंट discount होगा माइनस दस गुणा दस बटे सौ, कितना हो जाएगा? दस और दस बीस माइनस दो जीरो से दो जीरो खत्म, एक सर आ जाएगा उन्नीस परसेंट, उन्नीस परसेंट आ गया। बात क्लियर हुई? चलो ठीक है, दो discount और देता हूं फिर मैं आपको, उनका भी बताना। बच्चे रेशियो मेथड आना बहुत जरूरी है, मैं बताऊंगा कब। जैसे मैंने कहा एक discount बीस परसेंट का और एक discount दिया तीस परसेंट का, तो समतुल्य बट्टा बताओ क्या होगा? समतुल्य बट्टा बताओ कितना होगा? इक्विवेलेंट discount बताओ कितना होगा, क्या होगा जल्दी से बताओ क्या होगा। तो आप कहेंगे सर इक्विवेलेंट discount होता है A plus B minus A गुणा बी। बच्चे discount के केस में याद रखना यहां माइनस होता है discount के केस में, तो आप कहेंगे तीस प्लस बीस माइनस तीस गुणा बीस बटे सौ, तो तीस और बीस पचास माइनस छह कितना आ जाएगा? चवालीस, चवालीस परसेंट का discount मिलेगा। बात क्लियर है। लेकिन अब मैं आपको बताता हूं कि रेशियो मेथड क्यों कामयाब है। जैसे मैंने यहां पे कहा, मुझे बताइए एक discount दिया गया है साढ़े बारह परसेंट का और एक discount दिया गया है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का, तो बताइए अब आप इसमें क्या फॉर्मूला लगाओगे? क्या फॉर्मूला लगाओगे आप? नहीं हो जाएगा, लेकिन हालत खराब हो जाएगी फॉर्मूला लगाने से। दो discount है साढ़े बारह परसेंट और सोलह सही दो बटे तीन परसेंट बचा। अगर इसमें आप फॉर्मूला लगाने गए ना तो वापस आने की गारंटी नहीं है। आप लगाने तो जाओगे लेकिन वापस नहीं आ पाओगे फॉर्मूला लगाकर। तो बढ़िया है कि आपको रेशियो मेथड भी आना चाहिए, रेशियो मेथड भी बच्चे आपको आना चाहिए। आप कहोगे सर साढ़े बारह परसेंट का जो भिन्न होता है एक बटे आठ और सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का भिन्न होता है एक बटे छह। अब discount तो साढ़े बारह परसेंट दिया तो आठ की चीज को कितने में बेचा गया है? सात में। discount एक बटे छह का दिया तो छह की चीज को कितने में बेचा गया है? पांच में। गुणा करेंगे आठ छह अड़तालीस और सात पंजे पैंतीस। भाई कोई चीज अड़तालीस की थी पैंतीस में बेची गई है तो आठ पांच तेरह का discount है अड़तालीस पर और गुणा सौ। चार से काटेंगे पच्चीस बार, चार से काटेंगे बारह बार, तेरह पंजे पैंसठ, छह तेरह दूनी छब्बीस और छह बत्तीस, तीन सौ पच्चीस बटे बारह परसेंट का discount है। तीन सौ पच्चीस बटे बारह परसेंट का discount, बिल्कुल सही जवाब आप कह दोगे। लेकिन अगर आप इसे a plus B minus A गुणा बी बटे सौ से करने जाते तो बच्चे ये प्रतिशत हालत खराब कर देती। तो बढ़िया है कि दो चीजें आपको पैरेलल आनी चाहिए, दो चीजें पैरेलल आनी चाहिए, तो ये चीज आपको क्लियर हुई। अब सपोज यहां पर तीन discount दिए होते, तो हम क्या करते, रेशियो मेथड से चले जाते, क्या दिक्कत है, रेशियो मेथड से चले जाते भाई, क्या दिक्कत है। तो वो भी करेंगे बाद में, फिलहाल इसका आंसर बता दो। एक कह रहा है राशन मेथड बेस्ट है, राशन मेथड तो बेस्ट है ही, कौन से वाला राशन? सवाल देखिए एक बार, उसने क्या कहा, किसी रेडियो पर 15% की छूट देने के बाद उसका विक्रय मूल्य 238 हो जाता है, तो अंकित मूल्य क्या होगा? तो उसने कहा किसी रेडियो को 15% के discount के बाद अगर विक्रय मूल्य उसका 238 है, बच्चे 15% का discount का मतलब है कि अगर उस वस्तु का अंकित मूल्य 100 रहा होगा तो बेचा कितने में गया होगा उसे, 15% के discount पर, यानी कि उस वस्तु को बेचा गया है कितने में, 85 में। कितने में बेचा गया है, 85 में। आप अनुपात ले लो, 5 से जाएगा 17 और 5 से जाएगा 20, यानी कि अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य का रेशियो आ गया। 17 यूनिट का मान 238, एक यूनिट का मान 17 एकम 17, 17 3 और 3 6 17 चौके 68, एक यूनिट का मान 14, तो यहां पर 20 का मान कितना होगा, 20 इंटू फोर्टीन, यानी कि 280 आपका आंसर हो जाएगा कि उस वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा, 280 रुपए, 280 रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो अब यहां पर 3 discount आ गए बच्चे, करो इसको, फॉर्मूला तो नहीं लगा सकते इस पे आप, फॉर्मूला तो नहीं लगा सकते आप इस पे, तो क्या करें, 10%, 20%, 40% की छूट श्रृंखला कितनी एकल छूट के बराबर है। The discount series of 10, 20, 40 is equal to a single discount of. चलो देखेंगे जल्दी से आंसर बताइए बच्चे क्या होगा। उसने कहा 10%, 20% और 40%, और 40% का इक्विवेलेंट discount. रेशियो मेथड से जाओ बच्चे, आप अगर फॉर्मूले वाले मेथड से जाओगे तो आपको पहले इन दो में फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और फिर यहां से जो मिलेगा फिर उसमें और 40 में फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो बढ़िया है मैं रेशियो मेथड से एक लाइन में चीजें सॉल्व करूं, क्यों सही बोला ना सर जी, सही बोलते हो आप, तो सही बोलता हूं तो करो।
दस परसेंट का फ्रैक्शन कितना होता है? एक बटे दस। बीस परसेंट का फ्रैक्शन एक बटे पांच और चालीस परसेंट का फ्रैक्शन होता है दो बटे पांच। ये फ्रैक्शन आपको रटे हुए होने चाहिए। रटे हुए अगर फ्रैक्शन आपको है तो आप बताइए एक बटे दस, एक बटे पांच और दो बटे पांच को जब मैं करूंगा तो यहां पर कितना इक्विवेलेंट discount बनेगा। पहली बार जब मैंने एक बटे दस किया तो ये दस से नौ हो गया, फिर एक बटे पांच किया तो पांच से चार हो गया। भाई discount का मतलब है कि चीज को कम में बेचा जा रहा है, कितने में? कम में। और दो बटे पांच का मतलब है पांच की चीज पे दो का discount, तो तीन में गुणा करेंगे पांच पूरे पच्चीस धाम ढाई सौ और नौ चौके छत्तीस तिया एक सौ आठ, यानी कि दो सौ पचास रुपए की कोई अंकित मूल्य वाली वस्तु एक सौ आठ में बेची गई है, बेची गई है, तो कितने का discount मिला? आप कहेंगे सर घटा दो, दस में से आठ गए दो, चार में से जीरो गए चार और दो में से एक गया एक, एक सौ बयालीस का discount है और कितने पर है? दो सौ पचास पर, और गुणा सौ, तो पचास दूनी सौ, पचास पंजे इतना, एक सौ बयालीस दूनी कितना होता है? दो सौ चौरासी बटे पांच, कितना होगा? पांच पूरे पच्चीस, तीन पांच छंग तीस और पांच अट्ठे चालीस, छप्पन पॉइंट आठ परसेंट आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तीन तीन discount को रेशियो मेथड से उड़ा सकते हो। इनको उड़ाने का एक अलग तरीका बताऊं, अलग तरीका बताऊं इनको उड़ाने का, बढ़िया सा स्पेशल तरीका, मजा आ जाएगा। मगर आऊं यहां तो चलो आपने इनका रेशियो मेथड बना लिया कि दस परसेंट को एक बटे दस, बीस को एक बटे पांच, चालीस को दो बटे पांच। सपोज अगर इस तरह का कुछ परसेंट होता कि दो परसेंट, तीन परसेंट और आठ परसेंट, अब ये तीन discount बना लो, इसके कैसे रेशियो बनाओगे, बना लो इसको कैसे करोगे, ये, ये तो हालत खराब कर देगा। तो सर इसको कैसे करें, इसको कैसे करें वो तरीका बता दो। तो चलो इक्विवेलेंट discount निकालने का एक गजब का तरीका तुम्हें बताता हूं, गजब का तरीका बताता हूं कैसे। ये जो मैं तरीका बता रहा हूं ना आपको, चक्रवृद्धि ब्याज की बैकबोन है ये, थोड़ा सा इसमें चेंज होगा। और चक्रवृद्धि ब्याज की ये मान लो बैकबोन है जो मैं आपको बता रहा हूं, ये discount में भी अप्लाई हो जाएगा। होना क्या होता है कि तीन discount दिए गए हैं मुझे, दस परसेंट, बीस परसेंट और चालीस परसेंट के तीन discount है। बच्चे जो तरीका मैं बता रहा हूं ना वो अप्लाई करना और फॉलो करना, देखना आपका जो आंसर आएगा ना एग्जैक्ट आएगा, पॉइंट भी आप एग्जैक्ट निकाल रहे होगे, पॉइंट भी। कैसे, एक बार क्या करना है रूल देखना, एक बार में समझ में ना आए दूसरा क्वेश्चन कराऊंगा, तीसरा कराऊंगा, चौथा कराऊंगा, समझ में आएगा, टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, समझ में आएगा। कोशिश करो पेन को साइड में रखो और जो टुकुर टुकुर देख रहे हो मेरी तरफ, वो टुकुर टुकुर बोर्ड पर देखो, ठीक है, वो टुकुर टुकुर बोर्ड पर देखो जो मैं कराऊंगा। एक बार तीनों को जोड़ दो, क्या करना है, तीनों को जोड़ दो, तो तीनों को जोड़ेंगे कितना आएगा, 40 और 20 60 और 10 70। मैंने क्या कहा, एक बार तो तीनों को जोड़ दो, तो जब मैंने तीनों को जोड़ा तो क्या आएगा, 40 और 20 60 और 10 70। यहां पर माइनस का साइन लगा दो, माइनस का साइन लगा दो। फिर आप इन दोनों की गुणा करो, कितना आएगा, 20 धाम 200। इन दोनों की गुणा करो कितना आएगा, 440 गुणा 20 800। और पहले और तीसरे की गुणा करो, 40 धाम 400। क्या करना है भाई, आपको जस्ट इतना करना है, एक बार तीनों को जोड़ा आया 70, माइनस दो दो की गुणा करी, दो की गुणा करी 200, दो की गुणा करी 800, दो की गुणा करी 400। जो डिफरेंस गुणा करके आया है ना उनको जोड़ दो, 8 और 2 10 और 4 14, 1400, और जोड़ने के बाद बटे 100 कर दो, बटे 100 हमेशा। अब यहां माइनस लिया था, दूसरा प्लस का साइन ले लो, और जो 10 20 और 40 है ना तीनों को एक साथ गुणा कर दो, कितना आएगा, 10 गुणा 20 गुणा 40, कितना आ जाएगा, 4 दूनी 8 और 3 0 8000, और 8000 लिख के यहां पर बटे 2 जीरो किया था मेरे प्यारे सैनिक भाई, यहां 4 जीरो से डिवाइड कर दो। ध्वस्त कर दिया तुमने सवाल, ध्वस्त कर दिया तुमने सवाल। मैं फिर से रिपीट करता हूं, करना क्या था, एक बार तीनों को जोड़ा 70 माइनस दो दो की गुणा करी 200, 800 और 400, जोड़ा तीनों को आया 1400 बटे 100। फिर एक बार माइनस फिर प्लस करना है, प्लस तीनों की गुणा करी 8000 और यहां बटे 100 था, यहां 4 जीरो से डिवाइड कर देंगे। सवाल का आंसर आ चुका है, कितना है, 70 माइनस 14 प्लस तीन जीरो से तीन जीरो खत्म, दस बटे आठ, आठ बटे दस होता है पॉइंट एट, प्लस वालों को जोड़ दो, seventy point eight minus fourteen कितना आएगा, आप कहेंगे 56.8। कितना आएगा, 56.8, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है, ओके। अब एक सवाल मैं और देता हूं आपको, एक सवाल और देता हूं मैं आपको, एक सवाल और देता हूं, उसी का करना, ये तरीका है बच्चा, ये तरीका है। मैंने कहा 2%, 3% और 4%। देखना आप सवाल की धज्जियां उड़ा रहे होगे, धज्जियां उड़ा रहे होगे आप सवाल की। इसमें अगर आप रेशियो मेथड लगाने गए ना तो ये हालत खराब कर देगा रेशियो मेथड, क्योंकि भाई 2% का दो बटे सौ, तीन बटे सौ, चार बटे, कहां तक रेशियो मेथड लगाओगे, नहीं। तो एक यूनिवर्सल तरीका 3% का आप कैसे का, 3 से ज्यादा नहीं आएगा, 4 का नहीं है, कभी नहीं आता, 4 का कभी नहीं आता, टेंशन ना लो, है ना। तो यहां पर क्या करेंगे, एक बार जोड़ेंगे 4 3 7 2 9, discount ही लेते रहो, 5 discount 6 फ्री में ना ले जाओ चीज को, discount 4 का हो, discount 5 का हो, फ्री में ले जाओ, लूट लो दुकानदार को, discount discount लेते रहोगे।
तो यहां पर चार और तीन सात और दो नौ जोड़ा, प्लस दो दो की गुणा करी तीन दूनी छह, दो दो की गुणा करी चार तिया बारह, दो दो की गुणा करी चार दूनी आठ, तीनों को जोड़ा बारह आठ बीस और छह छब्बीस बटे सौ प्लस, सॉरी पहला माइनस का आएगा, ये माइनस का आएगा पहला, दूसरा प्लस का आएगा कि चार तिया बारह दूनी चौबीस और बटे यहां सौ था तो यहां चार जीरो, कितना आएगा नौ minus zero point two six plus zero point zero zero two four बटे चार जीरो है ना, तो बच्चे zero point zero zero two four है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो nine point zero zero two four और इसमें से घटाना है जीरो पॉइंट टू सिक्स, घटाएंगे कितना आएगा चार दो, दस में से छह गए चार, नौ में से दो गए सात, तो आ गया eight point seven four two four percent. कितना आ गया eight point seven four two four percent. बड़े बड़े सवालों को भी, बड़े बड़े परसेंट को भी भाई साहब ये मैं कर रहा हूं उधेड़ के फेंक देगा ये। जैसे मैं अब आपसे पूछूं, बताइए मुझे आठ परसेंट, नौ परसेंट और दस परसेंट, ये तीन प्रतिशत है, इनको एक साथ बनाओ कितना बनेगा? तीन परसेंट है, इनको बताओ एक साथ कितना बनेगा। तो आप कहेंगे कि सर एक बार तीनों को जोड़ा, दस और नौ उन्नीस और आठ कितना सत्ताईस, यस, माइनस दो दो को गुणा किया आठ नाम बहत्तर, दो दो को गुणा किया दस नाम नब्बे, दो दो को गुणा किया दस आठ अस्सी, नौ और आठ सत्रह और सात सत्रह और सात चौबीस, भाई दो नौ और आठ सत्रह और सात चौबीस, दो सौ बयालीस बटे सौ प्लस गुणा करेंगे आठ नाम बहत्तर धाम सात सौ बीस और बटे चार जीरो, ठीक है, कितना आएगा twenty seven minus two point four two plus बहत्तर बटे एक हजार है ना, तो zero point zero seven two plus plus वालों को एक साथ जोड़ लो twenty seven point zero seven two और उसमें से टू पॉइंट फोर टू आप घटाएंगे तो दो, सात में से दो गए पांच, दस में से चार गए छह, छह में से दो गए चार, तो कितना आ गया twenty four point six five two percent का इक्विवेलेंट discount आपको मिलेगा। Twenty four point six five two percent बिल्कुल सही जवाब है। तो इतना भी कैलकुलेटिव में आप बहुत अच्छे से चीजों को टैकल कर सकते हो। चलो ये कॉन्सेप्ट तो तीन का हो गया, हालांकि क्वेश्चन बहुत सारे आएंगे आगे, मैं कॉन्सेप्ट एक साथ ही सिखा रहा हूं आपको। उसके बाद मुझे एक बात बताओ बच्चे, दो एक क्वेश्चन बड़ा फेमस होता है, बहुत तरह का फेमस है कि मैं आपसे कहूं कि भाई एक discount दिया गया है बीस परसेंट का अकेला discount, दुकान पे जाओ आप और अब देखना दुकानदार आपको आपको कैसे बेवकूफ बनाता है और आप बन जाते हो कैसे। मैं भी उनमें से ही हूं, आप में से ही हूं, मैं कोई इतना तेज नहीं हूं, मैं तो पढ़ा रहा हूं आपको, इसका मतलब मैं बेवकूफ नहीं बनूंगा, मैं भी बन जाता हूं, दुकानदार बनाता है। तो <laughs> यहां पर एक discount है बीस परसेंट का और दुकानदार ने दो ऑप्शन दिए कि या तो भाई साहब आप बीस परसेंट का अकेला discount ले जाओ, या फिर आप एक काम करो, 10-10% के दो discount ले जाओ। अब आप मुझे बताओ, दिखने में तो ये दोनों बराबर लग रहे हैं कि भाई अकेला discount 20% का, 10-10% के दोनों discount, आप दुकानदार से कहोगे कोई सा भी दे दे, बराबर है दोनों, लेकिन आज के बाद आप नहीं कहोगे। मुझे बताओ, अगर आप ग्राहक हो, अगर आप ग्राहक हो, अगर आप ग्राहक हो, खरीदने वाले हो, तो आपके लिए कौन सा discount बेटर है? बच्चे एक बात मुझे बताओ कि जो डिस्क, ये कौन है दिखाना जरा ऊपर चलना, इसको अनमोल चौधरी को परमानेंट आउट करो चैनल से ही। तो अब मेरी बात सुनना, मैं क्या कह रहा हूं कि अगर आप ग्राहक हो, भाई आप कोई चीज खरीदने जाते हो, तो हमें तो जितना मैक्सिमम discount मिले हमारे लिए तो उतना फायदा है। भाई हम दुकानदार से जाके कहेंगे भाई ठीक ठीक लगा ले, तो दुकानदार कहेगा ठीक ठीक ही लगा रहा हूं भाई साहब, आपके लिए 10% discount है। अगर आप और ठीक ठीक लगवाओगे तो वो 15% कर देगा। अब ग्राहक के लिए तो भाई साहब जितना discount ज्यादा होगा उतना फायदेमंद है, यस और नो। तो आप बताओ कि ग्राहक के लिए इनमें से कौन सा discount है जो फायदेमंद है। फायदेमंद यानी कि ग्राहक के लिए जो discount ज्यादा है। तो आप देख के लगेगा ये तो 20%, 10 और 10 20% सर दोनों बराबर है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये जो है ना, ये सक्सेसिव discount है, ये सक्सेसिव discount है, ये discount के ऊपर discount है। आप कभी ऑनलाइन परचेसिंग करो, आजकल त्योहार का सीजन चल रहा है, देखो आप कभी कोई सी भी वेबसाइट पे जाओ, वहां पर पता है क्या लिखता, लिखा रहता है, 20% discount plus 10% discount, ऐसे लिखा रहेगा, 50% discount plus 20% discount. आप उनसे बोल के देखना 50 और 20 जोड़ के 70% का discount दे दो भाई, वो नहीं देगा कभी आपको। क्यों? क्योंकि वो जानता है कि भाई discount उसने भी पढ़ा है, वो भी क्लास करता है 1 बजे और वो भी कर रहा होगा। जितनी भी वेब-, वेबसाइट है फ्लिपकार्ट मिंत्रा वाले सब क्लास कर रहे हैं 1 बजे यहीं पर, तो वो बेवकूफ कैसे बन जाएंगे? वो जानते हैं 10 और 10% के अगर इक्विवेलेंट discount दिए तो वो अकेले discount से कम होंगे, वो अकेले discount से कम के होंगे। वो जानता है कि इक्विवेलेंट discount का मतलब होता है A plus B minus A गुणा बी बटे सौ, यानी कि ए प्लस बी 10 और 10% का ए प्लस बी 20% तो चलो ठीक है, लेकिन जब मैं सक्सेसिव की बात करूंगा तो इसमें से कुछ कम भी हो रहा है, तो यहां पर 10 और 10 का इक्विवेलेंट निकालेंगे मेरे प्यारे सैनिक भाई, तो ये हमारा फिर 20% नहीं बचेगा, फिर ये 19% हो जाएगा। अब आप मुझे बताओ, अगर आप ग्राहक हो तो आप सक्सेसिव discount क्रमागत बट्टे लेना पसंद करोगे या एक अकेला discount लेना पसंद करोगे? आगे से जब भी दुकान पे जाओ तो उससे बोल के देखना, जो ये बराबर बराबर के discount प्लस लगा के किए हुए हैं ना, बेवकूफ मत बना मेरा। मैं जानता हूं कि discount अगर मैं इनका इक्विवेलेंट निकालूंगा तो ये कम बैठेगा।
अकेला discount लेना पसंद करोगे अगर आप ग्राहक हो। और बच्चे अगर आप दुकानदार हो तो दुकानदार के लिए तो जितना discount कम से कम हो उतना फायदेमंद है। तो यहां पर तो दुकानदार के लिए तो सक्सेसिव discount हमेशा बेटर होता है, हमेशा बेटर होता है। ये चीज भी आपको समझ में आई। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी ये, एक क्वेश्चन देता हूं मैं आपको, मुझे बताइए डिफरेंस बताना दोनों में। मैंने कहा एक है आपका 30% का बट्टा और एक है आपका क्या 25% और 5% के दो इक्विवेलेंट discount है, समतुल्य बट्टा है। दोनों के बीच अंतर बताना है, जल्दी से बताओ क्या होगा दोनों के बीच। हर ग्रुप में एक ऐसा बंदा जरूर होता है, आपके ग्रुप में भी होगा, मेरे ग्रुप में भी, हर ग्रुप में एक ऐसा बंदा जरूर होता है। आप कोई चीज खरीद के लेकर आओ फ्रेंड सर्कल में, कोई भी चीज खरीद के लेकर आओ, आप खूब, मैं कह रहा हूं दुकानदार को निचोड़ के ले आओ, वो आते ही आपसे कहेगा कितने की लाया ये चीज, तो आप कहोगे जी मैं 500 की लेकर आया हूं, तो वो कहेगा अच्छा मुझे ले चलता, मैं 400 की दिलवा लाता। उसे मतलब नहीं है कि तुम उसे दुकानदार को खूब निचोड़ के लाए हो, लेकिन उसने कहा 500, आपने कहा 500, वो कह देगा 400 में दिलवा लाता मैं तुझे। वो, वो एक, एक discount हमेशा अपने हाथ में लेके चलता है, हर जगह ऐसे होता है। जो बार्गेनिंग बहुत करते हैं, है ना, बहुत ज्यादा बार्गेनिंग करते हैं। अब मैंने बार्गेनिंग का नाम लिया ना तो आपके दिमाग में किसी ना किसी का 100% नाम आ गया होगा, अरे वो सबसे ज्यादा बार्गेनिंग करता है भाई, सबसे ज्यादा बार्गेनिंग। हर ग्रुप में एक बंदा ऐसा होता है, हर ग्रुप में, जिसको आपको लगता है कि यार मैं कोई चीज खरीद कर लेने जाऊं ना तो उसको लेके चलूं मैं, मुझ पे तो बार्गेनिंग होगी नहीं, उसको लेके अगर मैं चलूंगा ना तो वो 200-400 रुपए कम ही करवा देगा। वो बंदा होता है जो हमेशा आपसे कहेगा कि इतने में तो मैं दिलवा लेता, इतने को तो परसों ही तो लेके आया हूं मैं ये चीज। आप उससे बोलो भाई साहब मैं फ्री में लेके आया हूं, तो वो ये भी कह सकता है ओ इस पे तो 100 रुपए में रख के भी दिलवा लाता तुझे। इतना कॉन्फिडेंस उनके अंदर होता है। वो discount एक, एक discount जेब में लेकर चलते हैं, तो उनका कुछ नहीं हो सकता। तो यहां पर हम अपना टेक्निकली चलें तो एक discount 30% का है, एक 25 और 5 का है, दोनों के बीच में तो डिफरेंस कितने का होगा? तो बच्चा आप कहेंगे कि सर दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो तो निकाल लिया सर हमने, आप तब तक हमें बातों में लगा रखा था आपने, इतने में तो हमने निकाल दिया discount. कैसे? तो आप 25 और 5 का discount निकालोगे तो A plus B minus A गुणा बी बटे सौ, कितना जाएगा ये? 25 और 5 30 माइनस 25 पंजे 125, 1.25। बच्चे आप इसको अंतर निकालना है ना, डिफरेंस निकालना है ना, 30% ये रहा और ये 30 में से 1.25 कम है, तो ये सीधा सीधा यही अंतर हो जाएगा, यही आपका अंतर हो जाएगा, दोनों का अंतर यही हो जाएगा। आप पहले 30 में से घटाते फिर 30 का और उसका डिफरेंस लेते ना भाई, डिफरेंस के लिए तो मुझे पता है कि जो ए गुणा बी बटे 100 होता है यही इन दोनों का अंतर होता है।
भाई यहां भी तीस था, ये तीस में से सवा कम है तो सवा ही जो ए वन पॉइंट टू फाइव है यही आपका discount है। मोटा मोटा पढ़ो यार, हमारे घर में तो हमारे पापा जी हैं, हर घर में, हर परिवार में, हर फ्रेंड सर्कल में एक होता है ऐसा जो बार्गेनिंग में बड़ा फेमस है, और हमें मजा भी आता है कि यार इसको ले चलो ना, ये करवा देगा कम, सौ परसेंट करवा देगा। एक कह रहा सर मैं खुद ही हूं ऐसा, तो देखा इतने ईमानदार लोग मुझे चाहिए अपने देश में। तो चलो सवालों की तरफ चलते हैं भाई। अब तो मैक्सिमम कॉन्सेप्ट आप सीख ही चुके हो, तो इसका आंसर कितना आ गया इसका, तो इसका आ जाओ जल्दी से। अब इसमें डिसाइड कर लो आपको कौन से मेथड से करना है, बताओ इसका जल्दी से क्या होगा। उसने कहा कि सोलह सही दो बटे तीन, तैतीस एक बटे तीन, छियासठ दो बटे तीन का एकल discount किसके बराबर है। भाई साहब ये आप, आपको डिसाइड करना है कि आप कौन से मेथड से करो। जो मैंने मेथड अभी बताया तीनों का, उससे मत करना इसको, वो भी हालत खराब कर देगा। आपके पास तो हर चाबी मैंने दे दी, अब चाबी जो, जो चाबी बढ़िया हो उसको लगाओ। भाई आप जानते हो कि ये जो बटे बटे वाले प्रतिशत है ये तो रेशियो मेथड से अच्छे हो जाते हैं, तो रेशियो मेथड लगाओ इसमें, है ना, रेशियो मेथड लगाओ। और अगर discount पर अगर प्रतिशत छोटे छोटे हो आठ नौ बारह, तो वो वाला तरीका जो तीन का एक साथ बताया था, है ना, और दो discount हो दस परसेंट बीस परसेंट, तो A plus B minus A गुणा बी बटे सौ। ये चीज आएगी प्रैक्टिस से, को कौन सी चीज कहां पर आपको टाइम से लगानी है, है ना। तो यहां पर आप देखिए सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का अगर मैं फ्रैक्शन कहूं तो एक बटे छह, तैतीस एक बटे तीन का फ्रैक्शन कहूं तो एक बटे तीन, छियासठ दो बटे तीन का कहूं तो दो बटे तीन होता है। अब अगर एक बटे छह का discount है तो छह की चीज को प्यारे सैनिक भाई पांच में, अगर एक बटे तीन का discount है तो मेरे प्यारे सैनिक भाई तीन की चीज को दो में, और अगर दो बटे तीन का है तो सैनिक भाई तीन पे दो का discount है तो एक में बेचा गया है। गुणा करेंगे तीन तीन नौ छिक्के चौवन और पांच दूनी दस, चौवालीस का डिफरेंस है, और कितने पर, चौवन पर, और गुणा सौ। ये आपने करना है। दो से काटेंगे, दो से काटेंगे सत्ताईस बार और दो से काटेंगे बाईस बार, तो कितना आ जाएगा बाईस सौ बटे सत्ताईस, बटे में सत्ताईस आना चाहिए, केवल एक ही ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन नंबर आ जाएगा ये इक्यासी सही तेरह बटे सत्ताईस। कितना आ जाएगा इक्यासी सही तेरह बटे सत्ताईस, बिल्कुल सही जवाब है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब ये सवाल देख लो भैया, किसी बिजली के पंखे का सूची मूल्य, सूची मूल्य क्या होता है? अंकित मूल्य, मार्केट प्राइस। किसी, किसी बिजली के पंखे का सूची मूल्य तीन सौ रुपए है, यदि उस पर पंद्रह परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक छूट, इक्विवेलेंट discount दिए गए, सक्सेसिव discount दिए गए। आपने एक दिन का बोल के दो दिन का अवकाश क्यों लिया सर? <laughs> अच्छा, अरे वो क्या बताऊं, हो गया, अब हो गया, अब नहीं होगा। चलो जल्दी से बताओ क्या इसका आंसर होगा। किसी बिजली के खंबे पंखे को सूची मूल्य तीन सौ है, अगर उस पे पंद्रह और दस परसेंट की दो discount दिए गए तो, अ, विक्रय मूल्य क्या होगा? ssc gd इक्कीस में चैनल चौसठ मार्क्स, बढ़िया भाई बढ़िया। चलो आप मुझे बताओ उसका सूची मूल्य कितना है भाई? तीन सौ। अब जो discount मिलता है वो किस पर मिलता है? अंकित मूल्य पर। अगर पहला discount पंद्रह परसेंट का है, आप मुझे सिंपल सी बात बताओ, किसी भी चीज पर अगर पंद्रह परसेंट का discount दिया गया तो कितने परसेंट में बेचा गया होगा? जल्दी से मुझे बता दो। अगर मैं किसी भी वस्तु पर पंद्रह परसेंट का discount दे दूं, भूल जाओ सवाल क्या कह रहा है, जो मैं बात कर रहा हूं उस, उसका जवाब दूं। किसी वस्तु पर अगर पंद्रह परसेंट का discount दूं तो उसे क्या पिचासी परसेंट में बेचा जाएगा? तो भैया इसे पिचासी परसेंट में बेचा गया पहले discount के बाद। दूसरा भी discount तैयार है दस परसेंट का। अगर किसी वस्तु को दस परसेंट के discount पर बेचा जाए तो बेचा कितने में जाएगा सर? नब्बे परसेंट में, तो गुणा नब्बे बटे सौ। इसका आंसर आप बता दो, आप कहोगे सर जी मजा आ गया सवाल का आंसर निकालने में। जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। सात दो नौ दो ग्यारह पांच, ये आंसर नहीं है। पांच पांच दस दो बारह दो चौदह, ये नहीं है, ये भी नहीं है। पांच दो सात दो नौ ऑप्शन नंबर डी है, ऑप्शन नंबर डी है। मैं तो नहीं निकाल रहा इसका आंसर भैया, डी लगाऊंगा मैं तो, मैं तो आंसर डी लगाऊंगा। क्यों? मुझे कैलकुलेशन करनी थी तीन सौ गुणा पिचासी बटे सौ गुणा नब्बे बटे सौ, और मैंने अपनी आंखों से टुकुर टुकुर करके देखा कि जो ये नब्बे है ना, इसमें एक नौ भी मुझे दिखता है। जो भी मेरा आंसर होगा बच्चे वो नाइन का मल्टीपल जरूर होगा। वो मेरा छोटा चाकू निकाल लिया मैंने, आप भूल गए छोटे चाकू को, मैं नहीं भूलता कभी भी। तो यहां पर मैंने देखा कि भाई नब्बे से अगर वो संख्या मल्टीपल है तो वो नौ से जरूर कट रही होगी, वो संख्या नौ से जरूर कट रही होगी। और नौ का डिविजिबिलिटी रूल कहता है सम ऑफ डिजिट, अंकों का योग। तो अंकों का योग आप करके देख लो, सात पांच बारह दो चौदह दो सोलह, नौ से नहीं कट रहा हटा दो, पांच पांच दस दो बारह दो चौदह, नौ से नहीं कट रहा हटा दो, तीन दो पांच नहीं कट रहा हटा दो, नौ और पांच चौदह दो सोलह दो अट्ठारह, आपका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सही जवाब, अट्ठारह कट गया और मुझे कैलकुलेशन करने की जरूरत भी नहीं पड़ी।
नहीं पड़ी ना, आपको भी नहीं पड़ेगी, लेकिन हम इसे फिर भी बेसिक से कर लेते हैं। कैसे? आप कहेंगे सर दो जीरो से दो जीरो उड़ गया, जीरो से जीरो उड़ गया, पांच दूनी दस और सत्रह पंजे पिचासी, कितना आया? तीन गुणा सत्रह गुणा नौ बटे दो, सत्रह तिया इक्यावन और नौ एकम नौ, नौ पंजे नौ एकम नौ, नौ पंजे पैंतालीस और बटे दो, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो नाम अठारह और दो पंजे दस, कितना आ गया? दो सौ उनतीस पॉइंट पांच, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब। यस, देखो दोनों तरीके आपके दिमाग में रहने चाहिए भैया। अब देखो लंबा चौड़ा सवाल, हाँ इसका आंसर बताओ जल्दी से क्या होगा। इसका कॉन्सेप्ट तो बता चुका हूं मैं आपको, एक एक कॉन्सेप्ट। और आप अगर मैं पहले बिना कॉन्सेप्ट बताए सवाल दिखाता ना, डर जाते आप, लेकिन आप नहीं डरोगे, आप नहीं डरोगे। कैसे करेंगे सवाल को देखिए। एक दुकानदार, यहां पर बात दुकानदार की की गई है, एक दुकानदार किसी वस्तु पर खरीदार को निम्नलिखित बट्टों की योजना प्रस्ताव देता है, तो किस योजना में वस्तु का विक्रय मूल्य सबसे कम होगा? बच्चे वस्तु का विक्रय मूल्य सबसे कम का क्या मतलब है? वस्तु का विक्रय मूल्य सबसे कम से आप क्या समझते हो? जब discount ज्यादा दिया जाएगा तब वस्तु का विक्रय मूल्य कम होगा। भाई discount अगर नब्बे दस परसेंट दिया गया तो नब्बे परसेंट में बेचना पड़ेगा। discount अगर दस परसेंट से बढ़ाकर पंद्रह कर दिया तो पिचासी में बेचना पड़ेगा। यानी कि discount जैसे जैसे बढ़ता जाएगा तो जो सेलिंग प्राइस है, जो आपका विक्रय मूल्य है, वो कम होता जाएगा। ये तो यार प्रैक्टिकल बात है, देसी बात है कि जितना जितना discount ज्यादा लोगे, जितना ठीक ठीक ज्यादा लगवा लोगे, उतना वो कम पैसे देने पड़ेंगे आपको। वो यही तो कह रहा है कि किस योजना में विक्रय मूल्य सबसे कम होगा, कौन सा ठीक ठीक लगा ले बिल्कुल सही होगा इन पांच चार ऑप्शन में से। तो 10% जो discount सबसे ज्यादा होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। बच्चे दो दस परसेंट के क्रमवार बट्टे हैं तो 10 प्लस 10 माइनस 10 गुणा 10 बटे सौ उन्नीस परसेंट बनाते हैं। 12 और 8 के दो हैं तो 12 और 8 के अगर दो हैं तो 12 और 8 20 माइनस 12 गुणा 8 बटे सौ, बारह अट्ठे छियानवे तो 20 minus nine point zero point nine six है ना, तो कितना आ जाएगा nineteen point zero four, nineteen point zero four percent. बात तो क्लियर है। 15 और 5 का discount है, 15 और 5 का discount है तो 15 और 5 20 माइनस 5 गुणा 15 बटे सौ, 20 माइनस जीरो पॉइंट सेवन फाइव यानी कि 19.25%, और यहां अकेला 20% का discount है। मैंने कहा जिसमें discount ज्यादा होगा उसमें आपका विक्रय मूल्य कम होगा। मुझे यह सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं थी, मैं तो करके दिखाया आपको, लेकिन सवाल आपने देखा तो अकेला 20% का discount सबसे ज्यादा होगा। आप देख सकते हो 10% के दो क्रमवार बट्टे 20% बनाते हैं, 20 से कम, 12 और 8 20, 20 से कम, 15 और 5 20, 20 से कम, लेकिन जो अकेला 20 है ये सबसे ज्यादा होगा, सबसे ज्यादा होगा अकेला बट्टा। यही बात तो डिस्कस की थी हमने। और जो discount सबसे ज्यादा होगा उसका विक्रय मूल्य उतना ही कम होगा। 20% discount देना पड़ रहा है, उतना कम रुपया देना पड़ेगा, 80% देना पड़ेगा, है ना। तो आपका आंसर कितना आ गया? बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी। चलिए क्वेश्चन देता हूं बढ़िया सा आपको, इसे ही करते हैं। चलो बताएंगे जल्दी से क्या सवाल का आंसर होगा, जल्दी से सैनिक भाई आंसर चाहिए मुझे आपका। एक व्यापारी अपने सामान के मूल्य को लागत से 20% ज्यादा अंकित करता है, लागत से, लागत से कितना? 20% ज्यादा अंकित करता है। अब व्यापारी अपने सामान पर कुछ छूट देता है और 12% का लाभ कमाता है, तो छूट की दर ज्ञात करें। यहां थोड़ा सा आप घूमेंगे, आपको दो कॉन्सेप्ट क्लियर रहने चाहिए कि लाभ हो या हानि हो हमेशा किस पर मिलते हैं? क्रय मूल्य पर। और discount किस पर मिलता है? अंकित मूल्य पर। मैं फिर से रिपीट करता हूं, लाभ हो या हानि हो हमेशा कॉस्ट प्राइस पर और discount हमेशा मार्केट प्राइस पर। ये दो चीज अगर दिमाग में सेट है ना तो प्रॉफिट लॉस discount से कैसा भी सवाल आ जाए आप उसको उठाकर साइड में रख दोगे कि भाई साहब तू तो हट जा साइड में, तेरी जरूरत नहीं है मुझे, तेरा तो आंसर ये हो जाएगा। तो आप देखिए उसने कहा एक व्यापारी अपने सामान को मूल्य, सामान के मूल्य को लागत से 20% ज्यादा अंकित करता है। माने जितने में खरीद कर लाया था ना, जो लागत थी उसकी 20% ज्यादा उसका अंकित कर देता है। यानी कि अगर मैं आपसे कहूं कि व्यापारी का लागत मूल्य अगर 100 था तो उसने कितना रुपया अंकित कर दिया, बच्चा आप क्या कहोगे? आप कहोगे अगर लागत 100 था तो उसने 20% ज्यादा यानी कि 120 उसने अंकित कर दिया, 120 उसने अंकित कर दिया। उसने कहा कि अब वह व्यापारी अपने सामान पर कुछ discount देता है, हमें नहीं पता कितना discount देता है, उसने कह दिया कुछ discount देता है और 12% का लाभ कमाता है। थोड़ी देर पहले दो पॉइंट बताए थे कि प्रॉफिट हो या लॉस हो किस पर मिलेंगे, हमेशा कॉस्ट प्राइस पर मिलेंगे। तो अगर उसे 12% का discount हुआ है ना, ये किस पर हुआ होगा, 120 पर या 100 पर? जल्दी से बताओ।
ये जो उसे 12% का discount मिला व्यापारी को, ये 100 पर मिला है या इस 120 पर, किस पर मैं ये 12% कैलकुलेट करूं? सर 100 पर करेंगे। क्यों? कि 100 आपका क्रय मूल्य लागत है और प्रॉफिट तो हमेशा लागत पर ही मिलेगा। तो ये 12% का जो प्रॉफिट होगा ना भाई, ये 12% का प्रॉफिट इस 100 पर मिलेगा। तो 100 का 12% 12 ही होता है, यानी कि 112 में उसे बेचा गया है, तो उसका सेलिंग प्राइस कितना? 112। कितना? 112। अब वो discount बताना है, छूट की दर। अब discount किस पर मिलता है, तुरंत दिमाग में आना चाहिए। उसने discount पूछा है, discount तो अंकित मूल्य पर मिलेगा, यानी कि 120 वाली कोई वस्तु अगर 112 में बेची गई है, अगर 120 वाली कोई वस्तु 112 में बेची गई है तो प्यारे सैनिक भाई क्या उस पर 8 रुपए का discount दिया गया है? तो अगर मुझे discount परसेंट निकालना है तो आप कहेंगे सर 8 रुपए का discount, और discount तो हमेशा अंकित मूल्य पर मिलेगा, बटे 120 गुणा 100, 8 एकम 8 और 15 अट्ठे 120, तो 100 बटे 15 कितना हो जाएगा, 5 तिया 15 और 20 पंजे 100, 20 बटे 3 यानी कि 6 सही 2 बटे 3 परसेंट, 6 सही 2 बटे 3 परसेंट का discount होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। मैं रिपीट करता हूं, उसने कहा एक व्यापारी अपने सामान के मूल्य को लागत से 20% ज्यादा अंकित करता है, तो अगर उसका लागत 100 था तो उसने 120 अंकित कर दिया। ओके, उसने कहा वह उस 120 पर कुछ discount देता है, वो discount देने के बाद भी उस व्यापारी को 12% का लाभ होगा। अब ये तो हमें नहीं पता कितने का discount दिया, लेकिन ये जरूर पता है कि 12% का discount इस 100 रुपए पर हुआ होगा लागत पर, तो 12 का discount यानी कि 112 में उसने बेचा होगा। अब 120 की कोई अंकित वाली चीज है 112 में बेची जा रही है, तो क्या 8 रुपए का discount है, और किस पर, 120 पर गुणा 100 यानी कि 6 सही 2 बटे 3% का उसे discount मिला है, 6 सही 2 बटे 3% का discount. नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, ये सवाल बताओ। अब सवाल ने देखो, हालांकि ये चीज तो यूनिवर्सल है कि जो discount मिलता है वो अंकित मूल्य पर मिलता है, लेकिन जैसे अगर सवाल कहेगा हमें फिर उसी हिसाब से चलना पड़ेगा। जैसे सवाल में उसने विक्रय पर discount दे दिया तो हम दे देंगे भाई। हमने जब लाभ हानि पढ़ा था, हमने एक चीज नहीं पढ़ी थी क्या कि उसने लाभ जो है वो विक्रय मूल्य पर भी लगाया था एक बार, और मैंने कहा था कि जो लाभ है हानि है क्रय पर लगता है, लेकिन सवाल अगर विक्रय पर लगा दे तो हम वहां से कैलकुलेट करना पड़ेगा हमको। तो वही उसने यहां पर किया है। उसने कहा एक व्यापारी अपनी वस्तुओं का विक्रय मूल्य 10% बढ़ाकर निर्धारित करता है।
निर्धारित कर दिया उसने कि इतने में बेचूंगा मैं, यानी कि दस परसेंट ज्यादा। सौ अगर उसका मूल्य था, लागत मूल्य, तो दस परसेंट ज्यादा यानी कि एक सौ दस उसने निर्धारित कर दिया और विक्रय मूल्य पर दस परसेंट का बट्टा देता है। सवाल ने कह दिया तो हमें लगाना पड़ेगा। तो जो दस परसेंट का बट्टा है ना, ये इस पे देगा आपको। तो एक सौ दस का दस परसेंट कितना होता है? ग्यारह। दस परसेंट और एक परसेंट निकालने सिखाए थे मैंने आपको। तो एक सौ दस में से ग्यारह गए तो भाई निन्यानवे में वो बेचेगा। तो उसका लाभ प्रतिशत सौ रुपए में खरीद के लाया था, निन्यानवे में बेच दिया, एक की हानि हुई है। कितने पर? सौ पर और गुणा सौ। सैनिक जल्दी से बता दो क्या आंसर होगा। एक परसेंट की हानि हो जाएगी उसे, सौ की चीज को निन्यानवे में बेचा है तो लाभ वाले तो ऑप्शन को भगा दो, एक परसेंट की हानि आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। कितना? One percent loss is the correct answer. Okay, next चलते हैं, ये सवाल करेंगे जल्दी से। नहीं ये मत करो, ये भी मत करो, ये करो, ये सवाल करो आप, क्या आंसर होगा बताएंगे जल्दी से सभी लोग। टाइम हो गया, अरे इतनी जल्दी सुई कैसे भाग गई घड़ी की। उसने कहा यदि एक व्यापारी किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर दो क्रमागत बट्टे पंद्रह परसेंट और दस परसेंट देकर तीन हजार साठ में बेचता है तो उस वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा। अब आपसे यहां पर उसने अंकित मूल्य पूछ लिया, discount दे दिया और बेचने वाला वस्तु दे, मूल्य दे दिया। आपको नहीं पता कितना अंकित मूल्य है। बच्चे मैंने उस वस्तु का अंकित मूल्य ए माना। अब अगर उस वस्तु पर पहला discount पंद्रह परसेंट का है तो उसे बेचा कितने में गया होगा? क्या उसे पिचासी परसेंट में बेचा गया होगा? बिल्कुल सही बात। अगर दूसरा discount दस परसेंट का है तो क्या नब्बे परसेंट में बेचा गया होगा? बिल्कुल सही बात। और ऐसा बेचने पर उसे तीन हजार साठ रुपए में बेचा गया है। तो आप यहां से अंकित मूल्य निकालो जल्दी से, आंसर क्या होगा? आप कहेंगे कि सर यहां पर आ, हमारा जो आंसर होगा ना वो जीरो से जीरो खत्म हो गई, नौ से जाएंगे तो नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, जीरो, सत्रह से जाएंगे सत्रह पंजे पिचासी, सत्रह दूनी चौंतीस और पांच चौके बीस। तो सर ए का मान कितना हो जाएगा? चार गुणा और तीन जीरो ये रही, तो आपका आंसर आ जाएगा सर चार हजार। कितना आएगा? चार हजार। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, चार हजार आपका आंसर होगा और यही आपका परम सत्य आंसर है। ओके, तो चलिए अब मैं आपको एक सवाल और दे देता हूं, ये आपका होमवर्क है।
ये आपका होमवर्क है बच्चा, इसका आंसर मुझे जरूर बताना आप कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में आप इसका आंसर मुझे बताओगे। मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत सारे बच्चे इसका आंसर बताएंगे, देखना क्या आपका उत्तर होगा। और एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए अगर अच्छी लगी हो। कल हमारी क्लास आगे बढ़ेगी discount की, और बाकी बहुत अच्छे अच्छे सवाल, बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ हम करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।